अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे biryani, उसके साथ में मीठा। मेरे तरीके से इस तरह ज़रूर biryani बना के खाएगा, बहुत टेस्टी बनता है। लास्ट तक के वीडियो में बने रहिएगा। Biryani बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक किलो चावल ले ली हूँ, बारीक चावल। आप कोई भी चावल यूज कर सकते हैं। चावल में मैं डाल देती हूँ पानी। इसे मैं अच्छे से चावल को धुल के साफ़ कर लेती हूँ। दो पानी से अच्छे से धुल के साफ़ कर ली हूँ। इसमें मैं डाल देती हूँ पानी। है पानी आपको इतना डालना है कि चावल के ऊपर तक के दो इंच रहे। ऐसे हम भिगने के लिए रख देंगे चावल को। यहाँ पे मैं मसाला दिखा देती हूँ। मसाले में मैं ले ली हूँ आधा किलो के करीब टमाटर, आधा किलो के करीब मैं प्याज ले ली हूँ। ये पाँच प्याज है मीडियम साइज़ का। पाँच हरे मिर्च ले ली हूँ। दस दस रुपये का पुदीना, दस रुपये का कोथिमीर ले ली हूँ। इन सभी को मैं बारीक कट कर लेती हूँ। गोश्त को मैं दिखा देती हूँ। ये एक किलो से थोड़ा ज़्यादा है गोश्त। गोश्त को मैं अच्छे से उबाल ली हूँ। मैं आज बनाऊंगी बीफ की biryani. इन सभी सब्जी को मैं बारीक कट कर लेती हूँ। टमाटर को अलग पीसना है। पतीली गर्म हो गया है तो इसमें हम पाव किलो के पाव किलो तक के तेल डाल देंगे। एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, दस से बारह काली मिर्च, दस से बारह लौंग, दालचीनी का टुकड़ा। इन सभी खड़े मसाले को मैं डाल देती हूँ तेल में। इसमें एक तेज़पत्ता डाल देती हूँ। तेज़पत्ता को मैं तोड़ ली हूँ, छोटे छोटे कर दी हूँ। बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च डाल देती हूँ। प्याज को हम चला देंगे। प्याज जब तक फ्राई हो रहा है, इधर मैं साइड में चावल के लिए पानी रख दी हूँ। पानी में एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल देती हूँ। पानी में उबाल आने देती हूँ। इधर हम प्याज को भी लाल कर लेंगे। प्याज लाल हो गया है तो इसमें हम बारीक कटा हुआ पुदीना और कोथिमीर डाल देंगे। पुदीना कोथिमीर को 10 से 15 सेकंड के लिए पकाना है। हमें इसका कच्चापन निकालना है। 10 से 15 सेकंड के लिए इसे मैं पका ली हूँ। अब इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें हम डाल देंगे पिसे हुए टमाटर। टमाटर को मैं बारीक पीस ली हूँ। इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ। इसी चम्मच से दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट आप टमाटर डालने से पहले डाल दीजिएगा, मैं बाद में डाली हूँ। इसे हम अच्छे से भून लेंगे।
अब इसमें मैं डाल देती हूँ टेस्टिंग पाउडर आधा चम्मच। ये शक्कर के सका बारीक रहता है टेस्टिंग पाउडर। मसाला पकना स्टार्ट हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे और मसाले। लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला दो चम्मच, बीफ मसाला दो चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, कस्तूरी मेथी आधा चम्मच, स्वाद अनुसार नमक दो चम्मच, धनिया पाउडर। इन सभी मसाले को हम डाल देंगे मसाले में। चार चम्मच यहाँ पे मैं ले ली हूँ दही। दही को अच्छे से फेंट लेना है। मसाले को मैं अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। साइड में पानी भी उबलना स्टार्ट हो गया है तो इसमें हम हल्का सा नमक डाल देंगे पानी में। अखनी में हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और मसाले को अच्छे से पकने देंगे। इधर मैं चावल डाल देती हूँ। चावल का पानी पकना स्टार्ट हो गया है। सभी चावल को मैं डाल देती हूँ। सभी चावल को मैं डाल दी हूँ। ऐसे हम एक बार चला देंगे, बार बार चावल को नहीं चलाना है, एक से दो बार चलाना है, इससे ज़्यादा नहीं। इधर ये मसाला भी अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे उबले हुए गोश्त। गोश्त को मैं डाल दी हूँ। मेरे तरीके से एक बार ज़रूर biryani बना के खाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। इसमें biryani मसाला नहीं पड़ता है। गोश्त और मसाले को अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। इसे मैं अच्छे से भून लेती हूँ जब तक तेल सभी ऊपर ना आ जाए। मसाले और गोश्त को मैं अच्छे से भून ली हूँ। तेल ऊपर आ गया है। इधर ये चावल भी अच्छे से पक गया है। चावल को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, इतना तक के पकाना है कि अखनी में डालें ही एक भाप आने तक के उतना हमें चावल को पकाना है। चावल को मैं पानी से अलग कर देती हूँ। एक छन्नी में मैं छान ली हूँ। तो इसमें हम अखनी में डाल देंगे ये उबले हुए चावल। सभी चावल को मैं इसी तरह डाल देती हूँ। सभी चावल को मैं डाल दी हूँ। ऊपर से मैं थोड़ा सा येलो कलर डाल देती हूँ। इसे हम ढक देंगे। जब तक biryani दम हो रहा है, इधर हम जर्दा बना लेंगे। जर्दा बनाने के लिए मैं रख दी हूँ, कढ़ाई गर्म हो गया है। आधा चम्मच रिफाइंड तेल डाल देती हूँ। इसमें हम आधा चम्मच डाल देंगे घी। घी से बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। आप चाहे घी डालिए, चाहे रिफाइंड तेल डालिए, दोनों से बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, चार चार लौंग, चार काली मिर्च डाली हूँ, दो इलायची हरी, दालचीनी का टुकड़ा आधा, दो चम्मच इसमें मैं पानी डाल दी हूँ। मीठे के हिसाब से शक्कर डाल दी हूँ। शक्कर को मैं इस तरह चला देती हूँ। शक्कर में पानी ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि शक्कर पानी छोड़ता है तो चावल गीला हो जाएगा, फरफर नहीं बनेगा। अच्छे से मैं कर दी हूँ मिक्स। पिघलना स्टार्ट हो गया है शक्कर, तो इसमें हम डाल देंगे उबले हुए चावल। सभी चावल को मैं इसमें डाल दी हूँ, अच्छे से फैला दी हूँ। और शक्कर और चावल को अच्छे से कर देंगे मिक्स। शक्कर चावल को अच्छे से मैं कर दी हूँ मिक्स। इसमें मैं डाल देती हूँ कलर। कलर मैं डाली हूँ येलो कलर, हरा कलर। इसे हम दम कर लेंगे ढक के। अच्छे से यह हो गया है दम, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है, ये अच्छे से पक गया है। तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा काजू और बादाम, इसको भी अच्छे से कर देंगे मिक्स। जर्दा बनके तैयार हो गया है, इसको मैं उतार देती हूँ। अब मैं biryani दिखा देती हूँ। biryani भी अच्छे से हो गई है दम, चावल भी अच्छे से पक गया है। इसको मैं आपको चला के भी दिखा देती हूँ। ऐसे मैं निकाल लेती हूँ। ये बहुत टेस्टी बनता है, मेरे तरीके से ज़रूर एक बार बना के खाइएगा, बार बार खाना पसंद करेंगे। मैं आज बनाई हूँ बीफ की biryani. उसके साथ में इधर मैं बनाई हूँ रायता। रायता प्याज खीरे का है और दही। यहाँ पे मैं बनाई हूँ जर्दा। biryani के साथ में जर्दा बहुत अच्छा लगता है। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक subscribe करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।